Crypto products and NFTs are unregulated and can be highly risky. There may be no regulatory recourse for any loss for such transactions. तो दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त निज़ाम, एक नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। यहां पर दोस्तों बात करेंगे अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन की तो बहुत ज़रूरी होता है। यहाँ पर हम देखेंगे 868 बिलियन मार्केट कैपिटलाइजेशन यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। वीडियो स्टार्ट करूँ उससे पहले एक बहुत ज़रूरी बात करना चाहूँगा कि जो लोग नए हैं चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें, और जो हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं वो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक दें। 1500 लाइक देंगे तो हमें काफ़ी खुशी हो सकती है। तो यहाँ पर मार्केट कमोबेश अगर हम देखेंगे तो डाउनवर्ड मूवमेंट करती ही दिख रही है। bitcoin के प्राइस की अगर हम बात करेंगे तो 19,100 के नियर अबाउट यहाँ पर ट्रेड करता दिख रहा है। यहाँ पर हम वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले कुछ न्यूज़ को कवर करते हैं, उसके बाद ऑल्ट कॉइन्स की बात करेंगे कि क्या ऑल्ट कॉइन्स अगले हफ्ते में यानी मंडे के दिन कल से ऊपर जा सकते हैं या फिर bitcoin के प्राइस में क्या हो सकता है, कैसा क्या होगा, इस पर बात करेंगे पूरी तरीके से चार्ट पर ट्रेडिंग वीडियो डॉट कॉम के। उससे पहले कुछ न्यूज़ को यहाँ पर देख लेते हैं। बात करेंगे दोस्तों अगर पहली न्यूज़ की तो यहाँ पर हम देखेंगे कि न्यू बैंक नाम का एक डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर आप देख सकते हो डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म है जिसको समर्थन है। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो इसको समर्थन है वॉरेन बफेट का। वॉरेन बफेट कौन है? स्टॉक मार्केट यानी यूएस के स्टॉक मार्केट के गॉडफादर बोले जाते हैं और काफ़ी बड़ा इन्होंने यहाँ पर अर्निंग भी की है और काफ़ी कुछ नॉलेज है इनके पास, लेकिन कभी भी इन्होंने bitcoin का या Cryptocurrencies का समर्थन नहीं किया। लेकिन जिस बैंक को ये समर्थन करते हैं जो कि एक वर्ल्ड का लार्जेस्ट डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म है, उसने यहाँ पर ये किया है कि उसने ऑफ़र किया है अपने 54 मिलियन कस्टमर्स को कि वो न्यू बैंक के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल कर ट्रेडिंग कर सकते हैं। न्यू बैंक अगर यहाँ पर बात करेंगे, न्यू बैंक यहाँ पर अगर बात करेंगे तो हम देखेंगे कि ये खुद भी bitcoin को अपनी बैलेंस शीट पर होल्ड करते हैं। तो ये एक अच्छी न्यूज़ है Cryptocurrency से रिलेटेड। और यहाँ पर अगर हम देखेंगे वॉरेन बफेट ने वॉरेन बफेट ने हमेशा यहाँ पर Cryptocurrency के अगेंस्ट ही बोला है। कुकॉइन के ऊपर कल एक फड यहाँ पर देखने को मिला था ट्विटर वगैरह पर। तो यहाँ पर कुकॉइन के फड क्या था, फड ये था कि ये विड्रॉल बंद करने वाले हैं और यहाँ से अपने फंड्स वगैरह को हटा लो। और इस जो ये रूमर था, फट था, जो भी था, तो इसको यहाँ पर क्लियर किया है कुकॉइन के सीईओ ने, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने साफ साफ बोला है कि ये मात्र एक फड है और इस तरीके के ट्वीट आपको देखने को मिले थे। यहाँ पर इन्होंने इसको क्लियर किया है कि सावधान रहें इस तरीके की अफवाहों से और कोई कॉइन इस तरीके की कोई भी चीज़ नहीं करेगा। जैसे कि आपने पीछे देखा कि लूना, थ्री ए सी, बाबेल, ई टी सी, यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं होने वाला है। और यहाँ पर जो भी विड्रॉल वगैरह जो है आपका कोई भी विड्रॉल वगैरह नहीं रोका जाएगा। तो यहाँ पर एक क्लियर कट किया, ये अच्छी चीज़ है। और इस तरीके से अफवाहों में जब बात हुआ करे मार्केट में तो थोड़ा सा आप भी अपनी ओर से कुकॉइन वगैरह पर, ट्विटर वगैरह पर जाकर ये सब चीज़ें समझ लिया करो, क्योंकि अफवाहें भी काफ़ी ज़्यादा इस तरीके की गिरती मार्केट में आपको देखने को मिल सकती हैं।
आते हैं यहाँ पर दोस्तों तीसरी न्यूज़ के ऊपर, तो हम देख सकते हैं कि bitcoin mining revenues fell by over 26 percent in June. तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि जून के महीने में 26 परसेंट bitcoin के माइनर्स को जो उनको रेवेन्यू मिलता था वो यहाँ पर उनका नीचे गिरता दिख रहा है। क्यों? क्योंकि bitcoin के प्राइस में अच्छी खासी गिरावट हुई जून के महीने में। तो bitcoin माइनर्स जो यहाँ पर अगर सेल ऑफ करते तो उनको सेल ऑफ किया उन्होंने तो उनको यहाँ पर 26 परसेंट का फॉल देखने को मिल रहा है। यहाँ पर बात करते हैं दोस्तों, काफ़ी एक्सपर्ट्स हैं जो यहाँ पर नाम तो इस न्यूज़ में कहीं पर किसी का ओपन नहीं किया गया, लेकिन एक्सपर्ट बोला गया है कि काफ़ी एक्सपर्ट ये मानते हैं कि दस हज़ार bitcoin का बॉटम बन सकता है अगले कुछ महीनों में। तो दोस्तों यहाँ पर चौदह हज़ार और बारह हज़ार का तो मेरा भी मानना ऐसा है कि यहाँ तक bitcoin का प्राइस जा सकता है, क्योंकि कंडीशन काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल है मार्केट में और मार्केट गिर रही है, थोड़ा सा साइडवेज होती है फिर गिरती है और इन्फ्लेशन से हम जूझ रहे हैं, मंदी की ओर जाने की बात हो रही है, मंदी की ओर लगभग कुछ संकेत मंदी के हमें मिलने भी लगे हैं। तो ये चीज़ें हो सकती हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। bitcoin का प्राइस दस हज़ार डॉलर तक भी जा सकता है। तो यहाँ पर मैं इस न्यूज़ से सहमत हूँ, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि चौदह हज़ार बारह हज़ार के आसपास बॉटम बन सकता है। लेकिन जब भी बॉटम बनेगा मैं आपको बिल्कुल पहले से ही आपको एक वीडियो के माध्यम से आपको ज़रूर इन्फॉर्म करूँगा, तो उस पल का इंतज़ार करें। और यहाँ पर अभी Cryptocurrency मार्केट में पैनिक ना हो, काफ़ी बड़ी गिरावट हो चुकी है, थोड़ी बहुत गिरावट और हो सकती है, उसके बाद हमें कुछ महीनों में बॉटम लगते दिखेंगे Cryptocurrency मार्केट में, स्टॉक मार्केट में और ग्लोबली सारी मार्केट्स में, जैसे ही इन्फ्लेशन कंट्रोल में आती है। तो दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं बीटीसी के प्राइस की, तो हम देख सकते हैं कि बीटीसी यूएसडी का पेयर यहाँ पर मैंने लिया हुआ है। जिस तरीके से देखो मैंने पीछे परसों के वीडियो में आपको दिखाया था कि प्राइस जिस तरह से एक पीछे से गिरता चला आ रहा है कि इस तरह से गिरावट करा और उसके बाद इस तरीके के बेयर फ्लैग में गया, काफ़ी दिन लगभग तीन महीने इस बेयर फ्लैग में रहा, ऊपर नीचे करता रहा, वहाँ से गिरा, एक महीना इस बेयर फ्लैग में रहा और उसके बाद अब इस बेयर फ्लैग को यहाँ पर क्रिएट कर रहा है। तो आप समझ सकते हो कि इसके अंदर इस तरीके से मूवमेंट कर सकता है। तो ये बेयर फ्लैग का ध्यान रखना काफ़ी कुछ काम का हो सकता हो सकता है यहाँ से देखो मैंने जिस तरीके से यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन आपको नीचे लगा दी है, ऊपर की ट्रेंड लाइन लगी है, तो प्राइस अगर बात करेंगे फोर आवर्स के चार्ट पर तो अच्छे से समझ सकते हैं। तो हम देखेंगे तो इस तरीके से प्राइस इसके अंदर मूवमेंट करता दिख रहा है। देखो अभी भी आपको देखने को मिलेगा कि कितना यहाँ पर अच्छे तरीके से मूवमेंट कर रहा है। तो मैं भी यहाँ से थोड़ा सा ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर सकता है, तो थोड़ा सा अपनी नज़रें बना कर रखना। लेकिन यहाँ पर देखो कंडीशन बेयरिश है, इस यानी कि इस बियर फ्लैग का जिस जब भी नीचे की साइड ब्रेकडाउन होगा तो नीचे हमें सपोर्ट मिलेगा सत्रह हज़ार का, ठीक है, सत्रह हज़ार छः सौ का। सत्रह हज़ार छः सौ का सपोर्ट अगर ब्रेक होता है तो हम नीचे जा सकते हैं। तो ये कल के वीडियो में मैंने बताया, तो बार बार रिपीट इसलिए कर रहा हूँ ताकि मार्केट के साथ आप बिल्कुल अपडेट रहो, कुछ भी भूलो ना।
तो बस बीटीसी की यही अपडेट है और साइडवेज कंडीशन बोल सकते हैं इसको। और ये साइडवेज कंडीशन जैसे कि ये पिछला एक महीने में चली थी, यहाँ पर तीन महीने लगे थे, अब ये एक महीना, दो महीना, तीन महीना कितने दिन इस जोन में यानी इस साइडवेज कंडीशन में रहता है, ये आगे देखने वाली बात होगी। तो बात करते हैं दोस्तों अगर Ethereum की, तो Ethereum में भी कुछ उसी तरीके से मामला देखने को मिला था कि पीछे से गिरावट हुई, एक बेयर फ्लैग में मार्केट गई और यहाँ पर तीन महीने स्टे किया, ऊपर नीचे करती रही साइडवेज कंडीशन में और ब्रेकडाउन नीचे के साइड हुआ। उसके बाद एक महीने के लिए ये एक बियर फ्लैग बना, उसके बाद इसका ब्रेकडाउन नीचे की साइड हुआ। अगर हम देखेंगे यहाँ पर ध्यान से तो यहाँ पर भी हमें छोटा सा एक बियर फ्लैग देखने को मिल रहा है, लेकिन कुछ अलग तरीके से देखने को मिल रहा है। देखो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो फोर आवर्स के चार्ट पर देखेंगे तो ये बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। और इस तरह से आप देख सकते हो कि ये इस तरह से ऊपर गया और इस तरह से नीचे आया, तो ये बॉटम यहाँ पर ट्रेंड लाइन पर अगर इसको सपोर्ट परफेक्ट मिलता है तो यहाँ पर हम बारह सौ पचहत्तर या सत्तर तक वापस जा सकते हैं। और जब अगर इसको तोड़ते हैं बारह सौ सत्तर को, थोड़ा सा बुलिश कंडीशन हो सकती है। फिलहाल यहाँ पर कंडीशन बेरिश है, इस तरीके से मार्केट इसके अंदर मूवमेंट कर सके तो ब्रेकडाउन कर सकती है। तो थोड़ा सा Ethereum पर भी अपनी नज़र बना कर रखना। और यहाँ पर अगर हम solana की और लिंक की भी बात कर लेते हैं तो हम देख सकते हैं कि उसी तरीके से यहाँ पर एक रेजिस्टेंस एरिया देखने को मिल रहा है बयालीस यूएस डॉलर पर। और यहाँ से अगर हम एक ट्रेंड लाइन को इस तरह से लगा देते हैं तो क्लियर कट एक बियर फ्लैग हमें देखने को solana में भी मिल रहा है। तो थोड़ा सा अपनी नज़रें बना कर रखना। और ये बियर फ्लैग में जब मार्केट जाती है तो ये एक साइडवेज कंडीशन होती है कि मार्केट डाउन ट्रेंड में एकदम से चल रही थी और फिर मार्केट ने एक स्टेल या कंसोलिडेट की, ऊपर नीचे ऊपर नीचे करती रही और उसके बाद उस बियर फ्लैग को, यानी गिरती मार्केट में बियर फ्लैग बनते हैं, यानी कि उल्टा फ्लैग बोल सकते हैं उसको, कि किसी फ्लैग को अगर उल्टा कर दिया जाए और फिर जब वो ब्रेक डाउन करती है तो अच्छी खासी गिरावट भी करती है और पिछले लो को तोड़ने की कोशिश भी करती है। तो यहाँ पर अगर हम लिंक की बात करेंगे तो लिंक में थोड़ा सा मुझे मामला अलग नज़र आ रहा है। लिंक मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर अगर हम लिंक को देखेंगे डेली चार्ट पर तो लिंक एक साइडवेज कंडीशन में हमें दिख रहा है, लेकिन ये साइडवेज कंडीशन हॉरिजॉन्टल कंडीशन है। फोर आवर्स पर भी आप इसको देख सकते हो। तो इस तरह से आपको एक साइडवेज कंडीशन यहाँ पर दिख जाएगी जो कि हॉरिजॉन्टल कंडीशन है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस तरीके से लिंक का प्राइस के अंदर ट्रेड करता हमें दिख रहा है। तो यहाँ पर उसके बाद हम चलते हैं यहाँ पर शिबा इनू के प्राइस के ऊपर। शिबा इनू में थोड़ा सा बुलिश कंडीशन मुझे नज़र आ रही है, क्योंकि शिबा इनू ने एक स्पाइक लगाने के बाद अच्छा खासा और उसके बाद गिर के इस सपोर्ट पर सपोर्ट लिया है। यानी कि यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो zero point five time zero nine seven three के ऊपर सपोर्ट लिया है। अगर ये सपोर्ट ब्रेक नहीं होता, मतलब मार्केट अगर इसके नीचे नहीं आती और यहीं से रिवर्स करती है थोड़ा सा, तो ऊपर हमें तीस से चालीस परसेंट कुछ दिनों के अंदर शिबा इनू का प्राइस ऊपर जाता देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर देखो डेली चार्ट पर मुझे यहाँ पर एक बुलिश डाइवर्जन देखने को मिल रहा है, ठीक है। इस तरह से अगर आप लोअर लो देखोगे और इस तरह से यहाँ पर आरएसआई को देखो तो ऊपर साइड जा रही, तो थोड़ा सा बुलिश डाइवर्जन है। और लेकिन यहाँ पर एक चीज़ मुझे ये खटक रही है कि यहाँ पर हमें उतना वॉल्यूम देखने को नहीं मिल रहा है। अगर हम देखेंगे तो देखो ये यहाँ से प्राइस ऊपर गया था, लेकिन वॉल्यूम अगर हम देखेंगे तो वॉल्यूम भी साथ में ऊपर गया, लेकिन उसके बाद से यहाँ वॉल्यूम देखने को नहीं मिल रहा है। तो थोड़ा सा यहाँ पर अपनी नज़र बना कर रखना, ये सपोर्ट जहाँ पर मिल रहा है शिबा इनु को, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगर ये ब्रेक होता है तो इस लो तक वापस हम जा सकते हैं, जो कि सेवन लगभग zero point five time zero seven four eight के आसपास हो सकता है। तो अगर यहाँ पर सपोर्ट अच्छा खासा मिलता रहता है तो ये मजबूत सपोर्ट बन रहा है और यहाँ से तीस पैंतीस परसेंट की ऊपर हमें बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। चलते चलते यहाँ पर दोस्तों टी आर एक्स की बात कर लेते हैं, क्योंकि एक अच्छा खासा यहाँ पर एक बेयरिश पैटर्न देखने को मिल रहा है। अगर हम टी आर एक्स के होल सोल चार्ट को यहाँ पर देखते हैं, जब भी यहाँ पर ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम पर हमें बाइनेंस का चार्ट जो प्रोवाइड कराया गया है तो वो देखते हैं तो इस तरीके से एक रेजिस्टेंस एरिया था, इसको ब्रेक करने के बाद एक नए ऑल टाइम हाई को क्रिएट किया था टी आर एक्स ने यानी ट्रॉन ने। और उसके बाद से लगातार ट्रॉन को अगर हम देखेंगे इस तरह से ध्यान से तो हम देख सकते हैं कि इस तरह से प्राइस मूवमेंट करता दिख रहा है इसके ही अंदर। थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं ताकि आपको क्लियर कर दिखे। तो ये इस तरह से मूवमेंट करता हमें दिख रहा है, ये देख सकते हैं आप कि इस तरीके के मूवमेंट इसमें हमें होते दिख रहे हैं। तो ये अगर इस पैटर्न को बोलेंगे तो इसको बोलते हैं दोस्तों डिसेंडिंग ट्रायंगल, मतलब ऊपर के जो हाइज बनते हैं वो पीछे हाइज से कम होते हैं और एक इक्वल एक रेंज मतलब एक सपोर्ट पर मार्केट सपोर्ट लेती है। तो अगर ये ब्रेक होता है तो अच्छी खासी टी आर एक्स में भी गिरावट हमें देखने को मिल जाती है। तो कंक्लूजन वीडियो का ये है दोस्तों, मार्केट एक अगर ट्रेंड की बात करो तो मार्केट एक बेयरिश ट्रेंड में है। दूसरी चीज़, मार्केट अभी प्रेजेंट में क्या कर रही है, मार्केट अभी प्रेजेंट में ये कर रही है कि मार्केट साइडवेज कंडीशन में जा रही है। कितने दिन साइडवेज कंडीशन रहती है तो इससे पहले हम देख सक-, देख चुके हैं कि तीन महीने का एक बेयर फ्लैग बना था, उसके बाद एक बेयर फ्लैग बना जो कि एक महीने बना रहा, उसके बाद उसका ब्रेकडाउन हुआ। अब ये बेयर फ्लैग जो यहाँ पर बीटीसी के चार्ट पर हमें देखने को मिल रहा है, तो हम देखेंगे तो लगभग ये कितने दिन रहता है, यहाँ पर ये देखने वाली बात होगी। तो यहाँ पर इसको कोई भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता कि ये साइडवेज कंडीशन कितने दिन रहेगी, लेकिन ये साइडवेज कंडीशन जब भी नीचे की ओर ब्रेकडाउन करेगी तो एक अच्छा मूव यहाँ पर लगातार दिखेगा, एक शार्प मूवमेंट होगा। तो यहाँ पर आप अपनी नज़र बना कर रखो। तो चलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में काफ़ी कुछ यहाँ पर मैंने आपको जो भी कंटेंट दिया वो काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। पाँच छः Cryptocurrency को भी मैंने अपडेट किया, दो चार न्यूज़ को भी कवर किया। तो आप उम्मीद करेंगे कि आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करोगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब भी करेंगे। मुझको याद दीजिए, नेक्स्ट अपडेट में मिलता हूँ। जब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat. Crypto products and NFTs are unregulated and can be highly risky. There may be no regulatory recourse for any loss for such transactions.